दोस्तों कैसे हैं आप लोग आज हम बात करने जाने इंडियन आडल सीजर 12 के टॉप कंटेस्टेंट मोहमद दानिश की लाइफ स्टोरी के बारे में अगर आप इस चानल पर नए है तो चानल को सस्क्राइब कर ले मोहमद दानिश बहुत ही प्रतिभाशाली गायक है उनका प पर मोहमद दानिश चल रहे हैं आए जानते हैं इनके जीवन की पूरी कहानी और इनके लाइफ स्टाइल तो आप इस वीडियो को एंड तक देखना अगर आप इनके फैन है तो लाइक करके कॉमेंट कर दें आयों फैन आप मोहमद दानिश दोस्तों इनका रियल निम पर नगर के ही डीएवी स्कूल से पूरी की और इंद्राकला संगीत विशुविद्याला चत्तिर गर्स से इसना तक की पढ़ाई पूरी की जैसा कि आपको बताएगे कि मोहमद दानिश की फैमिली बैग्राउंड पहले से संगीत की दुनिया से जुड़ा हुआ है इसलिए इनको भी बहुत कम समय में ही संगी सीखने का जोश चाग उठा और पिछले 10 सालों में लगा पर अपने संगीत को और बहतरीन बनाने की कोशिश करते रहे और कई सारे रियालिटी शो में हिश्चा ले चुके है अब बात करते हैं के फिसकल स्टेटस के बारे में इनकी प्रेट एक्टर शारुक खान और सल्मान खान है फेवरिट सिंगर विशाल ददलानी है फेवरिट फूड नॉर्थ इंडियन फूड फूड फेवरिट स्पोर्स क्रिकेट है हॉबी अक्टिंग डांसिंग ट्रेवलिंग है अब बात करते हैं के फामली के बारे में मुहम्म गाईकी के दम पर इस शो में फाइनल तक भी पहुंचे मुहम्मद दानिश इंडियन आइडल के हिस्सा लेने से पहले 2017 में इंडियन रियालिटी शो दी वॉइस ऑफ इंडिया सीजन 2 में भाग ले चुके हैं इस शो में अपने दमदार प्रदर्शन से सबके चाहेते इस पर रिलीज हुआ था आपको बता दे कि यह गाना देजभक्ती धुन पर गाया हुआ गाना था मुहम्मद दानिश का एक म्यूसिकल अलबम बना चुके हैं जिसका नाम मेरी जान है उनके इस अलबम को पवन चावला और मिका सिंग जैसे दिगजों ने प्रोडियूश क से लोगों को इसकदर लुभाया कि वे सबकी दिवाले हो गए अध्दानिश इंडियन आडल के टॉप कंटेस्टिन में अपनी जगह बढ़ा चुके हैं एक से बढ़कर एक पुफार्मेंस देने पर इस शो के विजीता के दावेदारी बहुत ही मजबूती से पेश किया है हाली में इनको सन्मुक प्रिया को सोचल मीडिया पर काफी विवादों का साबना करना पड़ रहा है सन्मुक प्रिया को लगातार किसी भी गाने के एक ही मौड में गाने पर लोगों ने जम कर ट्रोल किया है और शो से बाहर करने की मांग भी की थी वैसे आपको मुहम्मद अब जा के गर के बारे में धानेज अपने फामिली के साथ उत्तर प्रदेश के मुझफर नगर में रहते हैं आज खल वह अपने काम के कार्ण मुंबई में रहा है आई जानते हैं इनका ड़त कितना एक मिडिया रिपोर्ट के अनुसार इंकी वन 72 लाग इंडियन रुपीज में है यह एक टीवी शो के 20 से 35 चार्ज करते हैं और एक स्टेश शो के लिए 3 से 4 लाग रुपए चार्ज करते हैं आईए जानते हैं उनकी कुछ अंसुनी बातें दानिश ने मशहूल कॉमेडी शो कपिल शर्मा को भी सो कंटेस्टेंट के साथ परफॉर्म किया था सपना चौदरी अभिनीद उनका एलबम मेरी जान मीका सिंग पवन चाहुला द्वारा नेमित किया गया था 2012 में वह सह भागियों संगीत प्रतियोगिता में विजेता बने उन्होंने अपने दादी से लगबग 10 साल का प्रिक्ष्टर लिया है उनका शौक गायन नितिक और यात्रा है उनके पसंदीदा अभिनेता सिल्मान खान शारुक खान है उनका अपना एक यूटूब पर चान बनने जा रहा है इसके लिए हमें इंडियन आइडल की ग्रेंट फिनाले का वेट करना पड़ेगा तो यह थी मुहमद दानिश की लाइफस्टाइल वीडियो अगर आप मुहमद दानिश के फैन है तो इस वीडियो को लाइक करके कॉमेंट बॉक्स में सरूर बताए कि आप चानल पर नए हैं तो चानल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को फ्रेस कर दें